हे दोस्तों, welcome to study IAS. और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कोर सेक्टर आउटपुट के बारे में। देखिए दोस्तों, हम लोग आज की वीडियो में ये तो देखेंगे कि आखिर कोर सेक्टर क्या होते हैं, आउटपुट से क्या मतलब मेरा, ओके, और ये भी देखेंगे एक इंडेक्स आती है दोस्तों एट कोर इंडस्ट्री वाली, उसको भी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सब कुछ आपके साथ डिस्कस करूंगा इस पूरे टॉपिक से रिलेटेड सारी बातें जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। हो सकता है आपके एग्जाम में डायरेक्टली सवाल आए, इनडायरेक्टली सवाल आए, कहीं पे आपको आंसर राइटिंग के वक्त कुछ ऐसे पॉइंट यहाँ से मिल जाएं जो कि आप वहाँ यूज़ कर सकते हैं। तो आप लोग को थोड़ा सा ध्यान से सुनना, सिर्फ नहीं समझ में आता है पूछ लीजिएगा, और अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो उसको भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। आपके पास अगर कोई सजेशन है हमारे लिए तो उसको भी आप ज़रूर बताइए कमेंट सेक्शन में, जिस पे हम काम करें और आप लोग के लिए अच्छी क्वालिटी कंटेंट ला सकें। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और डिस्कस करते हैं कोर सेक्टर आउटपुट के बारे में। लेकिन दोस्तों उससे पहले बता दूं कि Unacademy की इस बार बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही, काफ़ी सारे टॉपर्स हैं, उन्होंने आप कह सकते हैं अपनी प्रिपरेशन Unacademy के साथ करी थी। 2022 वाले बच्चों के लिए मेंस का मेंटरशिप प्रोग्राम है, इसका बेनिफिट भी आप लोग ले सकते हैं। 20% प्राइस जो है दोस्तों बढ़ जाएंगे कुछ दिन बाद, तो बढ़ने से पहले आप लोग जल्दी जाइए, अवेल कीजिए। STUDY IAS code use करेंगे तो 10% का डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। 2 साल या फिर उससे ज़्यादा का अगर कोई भी आप यहाँ पे सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप लोग को मिलेगा C S C assure, okay. तो जल्दी जाइए। इसका मतलब ये हो गया कि जब तक आपका एग्जाम क्लियर नहीं हो जाता तब तक Unacademy आपके साथ है। STUDY IAS code use करके बेनिफिट ले सकते हैं। 8 जून और 15 जून को जो है नए बच्चे स्टार्ट होंगे दोस्तों 2023 वाले बच्चों के लिए, तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो जल्दी जाइए और खुद को इस पर अवेल कीजिए। डाउट क्लियरिंग सेशन के लिए यहाँ पे आप लोग के लिए लाए गए हैं काफ़ी सारे सेशन, इसका बेनिफिट आप ले सकते हैं। और दोस्तों 0% की ईएमआई भी जो है वो अवेलेबल है आप लोग के लिए, तो जिन बच्चों को दिक्कत है कोई वो इनका बेनिफिट ले सकते हैं। अब देखिए इंडिया के 8 कोर सेक्टर हैं हमारे इंडस्ट्री के, और वहाँ पे हमें काफ़ी ज़्यादा जो ग्रोथ है वो देखने को मिली है। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे मार्च 2022 में, तब ग्रोथ हुई थी 4.9% की, लेकिन अभी अप्रैल के महीने में जो ग्रोथ हुई है वो हुई है 8.4% की। ओके, अभी ये 8 आप कह सकते हैं कोर सेक्टर ऐसे होते हैं जिनके बेसिस पे ही हमारी इकोनॉमी सब कुछ टिका रहता है। 8 कोर सेक्टर जो इंडस्ट्री है दोस्तों, उसके अंदर यहाँ पे 40.257 का जो वेट है वो आइटम इंक्लूड होता है, जो कि इंक्लूड है आपका Index of Industrial Production में भी। 8 कोर सेक्टर जो है उनको मैं यहाँ पे डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाया हुआ है, इसको बता दूं। पहला हो गया आपका refinery product, electricity, steel, coal, crude oil हो गया, नेचुरल गैस, सीमेंट और फर्टिलाइजर। ये वो 8 कोर सेक्टर है जिनके बेसिस पे जो ग्रोथ है या फिर आप कह सकते हैं जो इकोनॉमी पे, इन सब पे काम करते हैं। देखिए दोस्तों, index of eight core industry के बारे में अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे आपको मैं बता दूं कि ये रिफर होता है जो प्रोडक्शन वॉल्यूम इंडेक्स है उसके बारे में। ये इवैल्यूएट करता है कंबाइंड, मतलब कि आप कह सकते हैं या तो साथ में हो या फिर इन सब ने मिल के यहाँ पे कितना ज़्यादा जो एट कोर इंडस्ट्री है ये काम करा है। इंडिविजुअल परफॉर्मेंस तो होती है इनकी, आखिर हर एक जो इंडस्ट्री है उसने कैसा परफॉर्म करा, लेकिन कंबाइंड परफॉर्मेंस भी बताई जाती है। करंट वेटेज की बात करें अगर हम लोग अभी के अप्रैल 2021 की बात करते हैं, ओके, जब पूरे एक साल का आता है उसके बारे में बात करें तो Petroleum Refinery production का आता है 28.04%, Electricity का आता है 19.85%, Steel का आता है 17.92%, Coal production होता है 10.33%, Crude Oil हो गया दोस्तों 8.98%, Natural Gas हो गया 6.88%, Cement production 5.37% और Fertilizer production हो गया 2.63%। ओके, ICI जो है ये कंपाइल्ड और रिलीज करती है इसको by the office of economic adviser, department for promotion of industry and internal trade और ministry of commerce and industry के साथ में। ओके, अभी इतना डेटा आपको याद नहीं करना है जो मैंने यहाँ नंबर्स बताए हैं, लेकिन हाँ आपको ये पता होना चाहिए कि आठ कोर सेक्टर इंडस्ट्री के कौन-कौन से हैं और परफॉर्मेंस उनकी कैसी रही है, कैसी नहीं रही है। सिग्निफिकेंस की बात करें तो ये हमें दोस्तों प्रोवाइड करता है एक एडवांस इंडिकेशन कि आखिर हमारी जो प्रोडक्शन हो रही है वो कैसी हो रही है, क्योंकि कोर का मतलब आप लोग को बता दूं कि बेसिक जो हमारा सारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हैं, इंडस्ट्री की एक्टिविटी हैं, वो इन सभी पे आप कह सकते हैं निर्भर है। तो इनका अच्छा परफॉर्म करना, बुरा परफॉर्म करना, ये सब हमें ये आप कह सकते हैं ऐसी रिपोर्ट्स बताती हैं। अगर हम लोग बात करें Index of Industrial Production के बारे में तो ये एक इंडिकेटर है जो कि मेजर करता है जितने चेंजेस आए हैं वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन की इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट के अंदर एक पीरियड के अंदर। इन्हें कंपाइल और पब्लिश करा जाता है monthly by the national statistical office के द्वारा, जो कि आपका आता है ministry of statistics and programme implementation में। अगर हम लोग बात करें इनके कंपोजिट इंडिकेटर के बारे में जो कि मेजर करते हैं ग्रोथ रेट इंडस्ट्री का, तो वो हो गया आपके यहाँ पे आप कह सकते हैं माइनिंग, मैन्युफैक्चरिंग, Electricity और इसके साथ साथ यहाँ पे काफ़ी सारे यूज बेस्ड सेक्टर हैं जिनका हो गया आपका बेसिक गुड हो गए, कैपिटल गुड्स हो गए या फिर इंटरमीडिएट गुड। अगर हम लोग बेस ईयर के बारे में बात करें, IIP का बेस ईयर कौन किसे माना गया है, तो जो 2011 और 12 को इसका बेस ईयर माना गया है। सिग्निफिकेंस के बारे में बात करें तो आप कह सकते हैं जो गवर्नमेंट है, जितनी गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं जिसके अंदर आपके मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस आ गई, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आ गई, ये सब इन्हें यूज़ करते हैं अपने पॉलिसी मेकिंग पर्पज़ के लिए। कोई पॉलिसी बनानी है तो वो पहले ये देख लेंगे अच्छा कौन सी इंडस्ट्री कितना अच्छा परफॉर्म करती है, नहीं करती है, उसके बेसिस पे जो अगली पॉलिसीज़ हैं वो आएंगी और फिर हम लोग को उसके बेनिफिट मिलेंगे। IIP जो है दोस्तों वो काफ़ी एक्सट्रीम रिलेवेंट और एक पूरे तरीके से कैलकुलेशन देती है क्वार्टरली, और एडवांस जो हमारा ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है उसका एस्टिमेट भी यही बना के देता है। ओके, तो इतने सारे जो सिग्निफिकेंस है ये हमें देखने को मिलते हैं इस इंडेक्स के भी। I hope दोस्तों कि आपको जो चीज़ें हैं वो थोड़ी बहुत समझ में आई होंगी, आपकी अच्छी बात आप कह सकते हैं थोड़ी अंडरस्टैंडिंग बनी होगी इस टॉपिक से रिलेटेड, इस पूरी बात से रिलेटेड। अगर कोई डाउट आपका भी है तो वो जरूर पूछेगा कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.